नमस्कार, 4PM News Network में आपका हार्दिक स्वागत है। Delhi के अंदर पानी की समस्या भीषण रूप ले रही है, बिजली की समस्या बहुत ज्यादा है। हमारे युवा जो हैं वो नीट परीक्षा में जिस प्रकार से पेपर लीक हुआ है और जिस प्रकार से खुलेआम बेईमानी हुई है उसके लिए परेशान हैं और धूप और गर्मी में अपने भविष्य के लिए चिंतित हैं। जिस प्रकार से जम्मू एंड कश्मीर के अंदर आतंकवादी घटनाएं पिछले, पिछले बहत्तर घंटे में हुई हैं, इससे निश्चिंत होकर देश की जनता को कोई जवाब देना उचित न समझते हुए माननीय मोदी जी इटली घूमने चले गए। अब जब मैं कहूंगा घूमने चले गए हैं तो भक्तगण कहेंगे नहीं घूमने नहीं गए, जी सेवन के सम्मेलन में गए। अरे बताइए, जी सेवन का सम्मेलन ज्यादा महत्वपूर्ण है जब देश के अंदर इतनी सारी समस्याएं हैं, देश के युवा परेशान हैं, हमारे देश के जवानों के ऊपर घ-, अ-, अटैक्स हो रहे हैं, अ, हमलावरों द्वारा। और आपने तो कहा था कि नोटबंदी में आपने जो हमलावर हैं और आतंकवादी हैं उनकी पीठ तोड़ दी है, तो उसके बाद आप नीट परीक्षा में पेपर लीक होने के बाद और सारी चीजें होने के बाद जी सेवन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, देश के ज्यादा, हमारे देश की जो समस्याएं हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक और चीज आपने देखी होगी कि पिछले पंद्रह दिन के अंदर आरएसएस प्रमुख ने पहले mohanbhagwat जी ने एक स्टेटमेंट दिया और इस स्टेटमेंट की जबकि बहुत ज्यादा आवश्यकता नहीं थी, जिस जगह वो सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे उसमें इसकी बहुत ज्यादा औचित्य नहीं था। <coughs> उसने, उन्होंने एक तरह से इनडायरेक्टली डायरेक्टली मोदी जी प्रधान सेवक हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के ऊपर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि जो प्रधान सेवक होता है उसका इस प्रकार का व्यवहार नहीं होता, उसको सबको साथ लेके चलना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि मणिपुर में जिस तरह की घटनाएं एक साल तक चली और देश के अंदर, एक प्रदेश के अंदर गृह युद्ध की स्थिति पैदा हो गई, प्रधान सेवक को उसमें इस प्रकार का व्यवहार नहीं करना चाहिए था। अब mohanbhagwat वो संस्था के प्रमुख हैं, आरएसएस के प्रमुख हैं, जो कि BJP की मातृ संस्था है। अच्छा, उसके बाद उनके मुखपत्र में एक लेख आया, मुखपत्र के लेख में भी इसी प्रकार के संबोधन किए गए और ये बताया गया कि BJP की सरकार और जो मोदी जी की सरकार है बेसिकली इसका जो व्यवहार रहा है ये निंदनीय है और इस प्रकार का व्यवहार नहीं होना चाहिए। यह भी एक प्रश्न है कि ये मोदी 3.0 जैसे गोदी मीडिया दिखा रहा है, ये मोदी 3.0 कहाँ है भाई? ये तो BJP की भी सरकार नहीं है, ये मोदी की सरकार तो छोड़िए, ये सरकार तो एनडीए की सरकार है जो बैसाखियों पे टिकी हुई है, जो कि चंद्रबाबू नायडू के कंधे पे सवार है, ये जो नीतीश कुमार के कंधे पे सवार है, जिसमें कि वाईएसआर कांग्रेस के लोगों का भी हाथ है, एकनाथ शिंदे का भी हाथ है, अजीत पवार का भी हाथ है। इसमें तो बहुत सारे, अ, ऐसे दल हैं जो कि कभी भी BJP का साथ छोड़ सकते हैं क्योंकि उन्होंने अपने चुनाव चिन्ह पे इलेक्शन लड़ा है, तो जो एक एंटी डिफेक्शन लॉ है वो तो उनके ऊपर साबित नहीं होता। और जिस प्रकार से अपोजिशन ने uttar pradesh, जो बड़े-बड़े राज्य हैं, हिंदुस्तान के सबसे बड़े राज्य हैं, uttar pradesh है, वेस्ट बंगाल है, तमिलनाडु है, महाराष्ट्र है, वहां पे जिस प्रकार से BJP को पछाड़ा है, समाजवादी पार्टी ने, कांग्रेस ने मिलकर जैसे uttar pradesh में पछाड़ा है, महाराष्ट्र के अंदर जैसे उद्धव ठाकरे ने, एकनाथ उद्धव ठाकरे ने, शरद पवार ने और कांग्रेस ने पछाड़ा है, डीएमके कांग्रेस ने तमिलनाडु में पछाड़ा है और टीएमसी ने वेस्ट बंगाल में पछाड़ा है, उससे लगता है कि हिंदुस्तान के जो सबसे बड़े राज्य हैं और जब सबसे पैसे वाले राज्य हैं, चाहे वो महाराष्ट्र हो, चाहे वो तेलंगाना हो, चाहे वो आंध्र प्रदेश हो, चाहे वो तमिलनाडु हो, वो सारे के सारे अपोजिशन के पास होने की संभावना है जब महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव होंगे। तो इसके बाद अब इंद्रेश जी ने एक और स्टेटमेंट दे दिया। इंद्रेश जी ने भी कहा वही जो mohanbhagwat जी ने कहा, जो उनके मुखपत्र ने कहा, उन्होंने मोदी जी की भर्त्सना की। अच्छा, ये नहीं समझ में आ रहा है कि मोदी जी प्रधानमंत्री बन कैसे गए। जब चुनाव के रिजल्ट्स आए, उन्होंने एनडीए के जो सहयोगी थे उनको बुलाया, उनसे समर्थन पत्र ले लिया, लेकिन जो बेसिक इशू था वो था कि बीजेपी संसदीय दल की बैठक में क्या ये निर्णय लिया गया है कि बीजेपी संसदीय दल के नेता माननीय मोदी जी हैं। ये तो अभी तक निर्णय लिया नहीं, अभी तक तो कोई बैठक हुई नहीं। तो बीजेपी के नेता तो मोदी जी को चुना नहीं, लेकिन एनडीए ने नेता चुन लिया और वो प्रधानमंत्री भी बन गए, शपथ भी ले लिया और विदेश भी घूमने चले गए। अच्छा, अब प्रश्न ये उठता है कि ये जो आरएसएस के लोगों ने ये जो स्टेटमेंट दिया है, इसका मतलब क्या है? अब इसमें दो प्रकार के विश्लेषण आ रहे हैं। पहला विश्लेषण ये कह रहे हैं लोग कि आरएसएस ने और उनके मुखपत्र ने और बाकी लोगों ने एक प्रकार से अपोजिशन को स्पेस का, स्पेस लेने का प्रयास किया, जिससे कि ये कहा जाए कि देखिए आरएसएस जो संस्था है वो बीजेपी के भी जो कुकृत्य हैं, उनके जो अच्छे निर्णय नहीं है, उनका भी विरोध करने का सामर्थ्य रखती है और खुल के बात करती है और देश हित में और राष्ट्र हित में बात करती है। एक तो मत ये है। दूसरा मत ये कहता है कि क्या जो आरएसएस है या जो mohanbhagwat है, mohanbhagwat हैं या उनका जो मुखपत्र है, ये पिछले दस साल से सोया हुआ था? क्या ये देश के अंदर जो घटने वाली घटनाएँ हैं उनको नहीं देख रहा था? क्या वो ये नहीं देख रहा था कि देश के अंदर जो गरीब है वो गरीब होता चला जा रहा है, अमीर जो है अमीर होता चला जा रहा है, शेयर मार्केट को दौड़ाया जा रहा है, करोड़पति अरबपति बन रहे हैं और गरीब जो है वो लो पॉवर्टी लाइन जा रहा है? क्या mohanbhagwat जी और आरएसएस ये नहीं देख रहा था कि जिस प्रकार के निर्णय नोटबंदी में लिए गए, जिस प्रकार के तालाबंदी की गई, जिस प्रकार की जीएसटी लगाई गई, जिस प्रकार से जीएसटी को बढ़ाया गया, जिस प्रकार से कॉर्पोरेट टैक्स को घटाया गया, उसके माध्यम से क्या आरएसएस ने ये नहीं देखा कि देश की गरीब जनता पे तो बोझा बढ़ता चला जा रहा है, अमीरों के बोझे को कम किया जा रहा है, अमीरों को अमीर बनाया जा रहा है और गरीबों को गरीब बनाया जा रहा है? क्या mohanbhagwat जी आरएसएस वालों ने ये नहीं देखा कि कॉर्पोरेट टैक्स को कम करके आप शेयर मार्केट को तो बूस्ट कर रहे हैं, बड़े-बड़े पूंजीपतियों के ऋणों को तो आप माफ कर रहे हैं, लेकिन जब छोटे लोगों को कुछ धन लाभ देने की बात आती है या उनके ऋण माफ करने की बात आती है या किसानों के ऋण माफ करने की बात आती है या एमएसपी की गारंटी की बात आती है, तो आपको दूसरी तरह का अर्थशास्त्र नजर आता है।
इसका मतलब क्या देश की गरीब जनता को कुछ लाभ देना को आप रेवड़ी समझते हैं और देश के पूंजीपतियों को अरबों करोड़ों रुपए का लाभ देने को आप अर्थशास्त्र के विरुद्ध नहीं समझते? क्या ये mohanbhagwat जी ने, आरएसएस ने पिछले दस साल के अंदर नहीं देखा था? क्या mohanbhagwat जी ने, आरएसएस ने पिछले दस साल के अंदर ये नहीं देखा था कि देश की जनता ने जिसने भी प्रश्न उठाया उसको जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की नहीं बल्कि मोदी जी की सरकार ने कुचला, जिस प्रकार से तेरह महीने देश के किसानों को दिल्ली की सीमाओं पे आने से रोका गया, कीलें गाड़ी गई, बोल्डर्स लगाए गए और तेरह महीने तक वो पड़े रहे और बिना सोचे समझे एक तीन कृषि कानून लाए गए और उसे बेशर्मी से उस पर अडिग रहे और तेरह महीने बाद किसानों को परेशान करने के बाद, सात सौ किसानों की शहादत लेने के बाद उन तीनों किसानों के कानून को वापस ले लिया गया, मोटर व्हीकल एक्ट लाया गया और उसके बाद बिना सोचे समझे मोटर व्हीकल एक्ट लाया गया। और जब ड्राइवर्स ने स्ट्राइक की, दो दिन तक पहिया बिल्कुल रोक दिया, तो उसके बाद उस कानून को रोक दिया गया। इसका माने बिना सोचे समझे आप कानून को लाते हैं। जब पंजाब के किसान जो है दिल्ली आना चाहते थे, जो उनका लोकतांत्रिक संवैधानिक अधिकार था, तो हरियाणा की पुलिस ने पंजाब की सीमाओं के अंदर घुस के बोल्डर्स लगा दिए, वहां कीले गाड़ दी, वहां पे अश्रु गैस के गोले छोड़े, वहां ड्रोन के माध्यम से अश्रु गैस की इसे बौछारें की, जैसा पाकिस्तान और चीन के बॉर्डर पे नहीं करते, बच्चों की आंखें फूटी, एक किसान की बच्चे की मौत हो गई। तो इस प्रकार का अनाचार अत्याचार जब हो रहा था तो आरएसएस ने ये बातें क्यों नहीं सोची? ये mohanbhagwat जी ने ये बातें क्यों नहीं सोची? उन्होंने क्यों नहीं सोचा तीन दिन के अंदर, जैसे आपने देखा कि चार जून को जब हिंदुस्तान के चुनावों का निष्कर्ष निकाला जा रहा था, उस समय नीट की परीक्षा में जो लाखों बच्चों का भविष्य टिका हुआ था, मेरे देश के युवाओं ने अपने चार-चार साल बिता दिए, दस-दस बारह-बारह घंटे पढ़ के नीट की परीक्षाओं में, और जिस प्रकार से पेपर में बेईमानी हुई, जिसके स्पष्ट प्रमाण मिल रहे हैं कि वो बच्चे जिन्होंने इंटरमीडिएट की परीक्षा पास करने में जिन्हें मुश्किल हुई, उन्होंने नीट की परीक्षा में टॉप किया। ये देखा गया कि कुछ बच्चों को ग्रेस मार्क्स दे दिए गए। ये देखा गया कि बिहार के बच्चों ने गुजरात में जाके एग्जाम दिया गया। ये पता चला कि कुछ लोगों ने पेपर को लीक करा के बच्चों को रात भर बैठ के प्रश्नों का जवाब रटाया गया और बच्चों ने हंड्रेड परसेंट उसमें मार्क्स स्कोर किए। तो क्या ये बच्चों के ऊपर एक प्रकार का अत्याचार नहीं था कि जिन बच्चों ने मेहनत की उनका सिलेक्शन नहीं हुआ और जिन्होंने पैसे खर्च किए? तो क्या चुनावी बॉन्ड से भारतीय जनता पार्टी को जो पैसों का स्रोत लाखों करोड़ों का न मिला था, वो स्रोत क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बंद कर दिया, इसलिए नीट परीक्षा के माध्यम से बच्चों के साथ अन्याय किया गया और हजारों करोड़ों रुपए उनके दलालों ने इकट्ठे किए।
तो असली मुद्दा यह है कि जब देश इन समस्याओं से जूझ रहा है, जब जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बहत्तर घंटे में आपने तीन चार आतंकवादी घटनाएँ घटती हुई देखी हैं, हमारे वीर जवानों को घायल होते हुए देखा है, शहीद होते हुए देखा है, और बड़े गर्व से भारतीय जनता पार्टी कहती है कि हमने सुशासन दिया है, हमने देश की जो सीमाएँ हैं उनको सुरक्षित कर दिया है, आतंकवादी घटनाएँ घट गई हैं, पत्थर चलने बंद हो गए हैं, लेकिन पत्थर चलने तो बंद हो गए, लेकिन आपके देश की सेनाओं के जवानों के ऊपर गोलियाँ चल रही हैं, उनकी शहादतें हो रही हैं। आज तक हमें नहीं पता चला, पांच साल, साढ़े पांच साल, छह साल हो गया है कि पुलवामा के अंदर जो आरडीएक्स आया था वो आरडीएक्स कैसे आया था, कौन लाया था, किस प्रकार से आया था, किस प्रकार से दुर्घटना घटी। जो सतपाल मलिक जो वहां के गवर्नर थे, उन्होंने कहा कि वो जीप कई दिनों तक वहां से घूम रही थी, उनको इंटरसेप्ट नहीं किया गया। तो क्या ये देश की जिम्मेदारी नहीं थी कि ये पता चलाया जाए कि वो आरडीएक्स कैसे आया, हमारे देश के जवानों की शहादत कैसे हुई, हमारी जो जो जवानों की पत्नियां हैं वो विधवा कैसे हुई, उनके बच्चे जो है वो पिता विहीन कैसे हो गए। तो ये सारी चीजों को जानने की क्या देश की जनता को अधिकार नहीं है ये जानना कि हमारे देश की जवानों की शहादत, क्या उनका खून इतना ज्यादा वो हो गया है, सस्ता हो गया है कि उनकी शहादत पे हम लोग प्रश्न नहीं उठाते। देश के अंदर जैसे महंगाई बढ़ रही है, इस समय देश को सारा ध्यान, और देश का एजुकेशन मिनिस्टर कहता है कि नहीं, नीट परीक्षा में कोई पेपर लीक नहीं हुआ, कोई बेईमानी नहीं हुई, विपक्ष वाले बिना बात चीजों को भड़का रहे हैं। ये कहते हैं कि विपक्ष वाले किसानों को भड़का रहे हैं, किसान ये जवानों को भड़का रहे हैं, ये पदक विजेताओं को भड़का रहे हैं, ये बच्चों को भड़का रहे हैं, और ये नहीं समझते कि बिना जांच कराए, बिना किसी इंक्वायरी के एजुकेशन मिनिस्टर ये कैसे कह रहे हैं कि इसके अंदर कोई पेपर लीक नहीं हुआ है, जबकि बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है सामने ग्रेस मार्क्स देके कैसे बच्चों को आपने परीक्षा में उत्तीर्ण बता दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज को मानते हुए फिर दोबारा कहा है कि वो बच्चे जिनमें इस प्रकार के सात साढ़े सात सौ कितने बच्चे हैं उनका री एग्जामिनेशन कराया जाए, और जब री एग्जामिनेशन हो जाएगा तो आप देखिएगा वो बच्चे फेल हो जाएंगे, क्योंकि उनको घपलेबाजी करके उसका पैसे का लेन देन करके और सारी चीजें करके उनको किया गया है। तो जो मैंने शुरुआत जिस बात से की थी कि दो मत हैं, एक मत कह रहा है कि आरएसएस जो है वो अपोजिशन का स्पेस लेना चाह रहा है, और दूसरा मत यह है कि आरएसएस शायद मोदी जी ने जिस प्रकार से एक तंत्र स्थापित किया है, एक तानाशाही को स्थापित किया है, और जिस प्रकार से उन्होंने आरएसएस को भी पीछे छोड़ दिया है, बीजेपी को भी पीछे छोड़ दिया है, और एक नई भारतीय जनता पार्टी बनाने का प्रयास किया है जिसमें कांग्रेसियों का बहुमत है। इस बार जितने 240 सांसद जीते हैं उसमें 165 सांसद ऐसे हैं जो कि कांग्रेसी बैकग्राउंड के हैं, उनको तो पुरस्कृत कर दिया है, और जो RSS BJP के तपे तपाए 30-40 साल काम करने वाले नेता हैं उनको पीछे छोड़ दिया है।
इसी कारण से गुजरात के अंदर भी विद्रोह पनप रहा है, uttar pradesh, हरियाणा, हर जगह विद्रोह पनप रहा है कि नए नए लोगों को तो बीजेपी के अंदर मोदी जी एक ऐसी टीम बनाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे बीजे कांग्रेस से आयातित नेताओं को वो आगे बढ़ाए और बीजेपी के लोगों को, आरएसएस के लोगों को पीछे छोड़ दें। <coughs> तो क्या आरएसएस वास्तविकता में नाराज है मोदी जी से? लेकिन आप जैसे जानते हैं, मान लीजिए किसी भी बच्चे के खिलाफ पड़ोसी कहते हैं कि साहब बच्चा बहुत खराब है, लेकिन माँ बाप कहते हैं ये नहीं बच्चा खराब नहीं है, संगत खराब है या कुछ कारण रहा होगा कुछ हो। लेकिन अगर बच्चे के माँ बाप ही ये कहने लगे कि बच्चा बदमाश है, दुष्ट है, इसका मतलब यह है कि मोहल्ले वाले भी सही कह रहे हैं, और जब माँ बाप ये कहना शुरू कर दें इसका माने सही में बच्चा बड़ा दुष्ट है। तो अगर आरएसएस जो मात्र संस्था है बीजेपी, अगर वो मोदी जी के अंदर खोट निकालने लगे, अगर उनका मुखपत्र मोदी जी के अंदर खोट निकालने लगे, अगर आरएसएस को यह महसूस होने लगे, और जेपी नड्डा ने जिस प्रकार से आरएसएस का अपमान किया इलेक्शन जब चल रहा था उस समय कहा कि अब हम इतनी मजबूत संस्था हो गए हैं कि हमको आरएसएस की आवश्यकता नहीं है, और अटल जी के जमाने में हमें आरएसएस की आवश्यकता थी, अब आरएसएस की आवश्यकता नहीं है। तो क्या आरएसएस वास्तविकता में यह समझ गया है कि देश की राजनीति के लिए, देश की सामाजिक संरचना के लिए, देश के भविष्य के लिए हमें मोदी जी की वाली बीजेपी से दूर हो जाना आवश्यक है और मोदी जी की जो असफलताएं हैं उसको सामने लाने की आवश्यकता है, क्योंकि इनका तो राजनीतिक लोग हैं, कल इनकी सरकार गिर जाएगी, आरएसएस तो निन्यानवे साल से चल रही है, अगले साल सौ साल पूरे हो जाएंगे, आगे भी उसको अपना भविष्य देखना है, तो इसलिए उन्होंने मोदी जी से अपना पीछा छुड़वा लिया है। तो वास्तविकता यह है कि आज के तारीख में केवल अपोजिशन ही बीजेपी के अंदर खोट नहीं निकाल रहा है, बीजेपी के खुद के नेता, चाहे वो आ, संगीत सोम हो, वो संगीत संजीव बलियान से भिड़े हुए हैं, वहां एकनाथ शिंदे जो हैं वो अपनी पार्टी के नेताओं से भिड़े हुए हैं, अजीत पवार से भिड़े हुए हैं। अजीत पवार और छगन भुजबल के बीच में ये द्वंद्व है कि राज्यसभा में अजीत पवार ने अपनी पत्नी को क्यों भेजने का प्रयास किया, यहाँ पे तो हम जाने में इंटरेस्टेड थे। जिस प्रकार से वेस्ट बंगाल के अंदर बीजेपी के कुछ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट टीएमसी के अंदर जाने के चक्कर में हैं, जिस प्रकार चंद्रबाबू नायडू अपने दांव पेच दिखा रहे हैं, नीतीश कुमार दिखा रहे हैं, तो इस समय मोदी जी क्योंकि चारों तरफ से घिर गए हैं, वो जनता द्वारा भी घेर लिए गए हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के अंदरूनी राजनीति के लिए भी घेर लिए गए हैं, वो आरएसएस द्वारा भी घेर लिए गए हैं। तो ऐसे समय में जब देश इतनी बड़ी समस्याओं से जूझ रहा था और जहां नीट की परीक्षा पे जवाब देना आवश्यक था, जब जवानों पे हो रहे आक्रमण और टेररिस्ट अटैक्स पे जवाब देना आवश्यक था, जब महंगाई पे आवश्यक था, जब दिल्ली की जनता पानी के लिए तरस रही है उसका जवाब देना आवश्यक था, जब बिजली की कटौतियां हो रही हैं उस पे जवाब देना आवश्यक था, तो इन चीजों पे जवाब देने के बजाय वो जी सेवन में भाग लेने चले गए। जी सेवन जाना बहुत आवश्यक है, विदेश मंत्री को भेज देते, लेकिन इस समय देश के अंदर जो महत्वपूर्ण प्रश्न चारों तरफ से उठ रहे हैं उनका जवाब देना मेरे ख्याल से और देश की जनता के हिसाब मोदी जी को देना आवश्यक था। लेकिन मुझे लगता है उन्हें भी लग गया है शायद मोदी जी को कि सरकार कुछ दिन की है, उसके पहले जितने जी सेवन, जी ट्वेंटी और जितने भी ब्रिक्स सम्मेलन है उस पर पार्टिसिपेट कर ले। उसके बाद हो सकता है कोई नया प्रधानमंत्री, देश का नेता इन विदेश यात्राएं करे और उसके बाद झूला झुलाए और बिरयानी खाए। लेकिन अभी जो समस्याएं हैं उनसे बचना मेरे ख्याल से उचित नहीं था। इस समय देश के अंदर जो भी कंसर्न्ड मंत्री हैं उनको देश में जवानों पे कैसे आक्रमण हो रहा है, टेररिस्ट अटैक क्या हो रहे हैं, नीट की परीक्षा में क्या हो रहा है, दिल्ली के अंदर पानी की क्या व्यवस्था है, इसके बारे में जवाब देना ज्यादा आवश्यक है। ये देश के लोकतंत्र के लिए ज्यादा आवश्यक है। मौज मस्ती करने के लिए अच्छा समय जब आ जाएगा तो करिएगा। इस समय देश समस्याओं से जूझ रहा है, उस पर जवाब देना आवश्यक था। नमस्कार, धन्यवाद और प्रणाम।